हेलो फ्रेंड्स तो चलिए आज हम आपको बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी लड्डू बनाना बताएँगे, वो भी मूंगफली के दाने की। और अभी मूंगफली निकली हुई है तो बहुत ही सबके घर में अवेलेबल होंगी और मार्केट में भी बहुत ही आसानी दाम से मिल जाती हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हमने इन फली दानों को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। हमने लगभग एक किलो के करीबन हमने ये मूंगफली दाने लिए हैं और इनको हम अच्छे से भून लेते हैं जब तक कि हम इनको इस तरीके से हाथ से छिलका निकाले तो निकल जाए। तो समझ लेना कि हमारी मूंगफली अच्छे से भुन चुकी है, फली दाने हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। तो देखिए इस तरीके से और अब हम इनको ठंडा होने देते हैं इसी तरीके से। तो देखिए ये हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं तो हम इनको इस तरीके से हाथ में लेकर दोनों हथेलियों से रगड़ते हुए इनके सारे छिक्कल निकाल लेंगे, जिससे कि हमारे लड्डुओं में कालापन ना रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम निकाल देते हैं, क्योंकि भुंज गए हैं तो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। इसी तरीके से हम सारे फली दानों के बीजों के निकाल लेते हैं। तो देखिए ये हमने अच्छे से निकाल कर रेडी कर लिया है। तो आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इनको जो खलबत्ता होता है उसमें हम कूटेंगे। आप चाहे तो मिक्सर में कर सकते हैं, अगर कहीं आपके पास खलबत्ता नहीं है तो। अगर कहीं आपके पास ये खलबत्ता है कूटने का तो आप इसी में करें, क्योंकि बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग लगते हैं इसके लड्डू बने हुए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जब इनका फली दाने का टुकड़ा जब मुँह में आता है तो अच्छा बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग टेस्ट आता है। और देखिए आप जो स्वाद आपको मिक्सर में पीसने से नहीं आएगा जो इससे आएगा। तो इस तरीके से हमें बारीक अच्छे से कूट लेना है। तो देखिए ये हमने अच्छे से कूट कर रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से ज़्यादा बारीक नहीं करना है हमें, हल्का सा दरदरा सा रखना है, जैसे कि हमारी सूजी होती है उसी तरीके के हमें इसको रखना है। उससे भी थोड़ा सा मोटा है, कुछ इसमें दाने दाने हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको अच्छे से पूरा कूट कर रेडी कर लिया है। और इसी तरीके से हम गुड़ को भी इसी में कूट लेते हैं। हमने एक किलो फली दानों में आधी किलो गुड़ का यूज़ कर रहे हैं और इसको भी हम इसी तरीके से कूट लेंगे। आप चाहें तो इसको कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम इसको कूट लेते हैं। आप इसकी चाशनी बनाकर ऐड करेंगे तो ये आपके लड्डू टाइट हो जाएँगे। अगर कहीं आप ऐसे ही करेंगे तो आपके लड्डू बहुत ही नरम और सॉफ्ट बने रहेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने पूरे गुड़ को अच्छे से कर लिया है और गुड़ को हम अच्छे से उसमें मिक्स कर लेते हैं। जो हमने फली दाने कूटे थे हम उसी में ऐड कर लेते हैं इनको। तो हम देखिए इस तरीके से हम ऐड कर रहे हैं।
तो हम इनको अच्छे से मिक्स करना है हमें। साथ में ही हम इसमें दो से तीन चम्मच के करीबन हम घी ऐड कर रहे हैं, जिससे कि बहुत ही हेल्दी रहे ये हमारे। और फली दाने और गुड़ खाने से तो वैसे ही खून बढ़ता है। बहुत ही डॉक्टर भी हमको बताते हैं कि आप फली दाने और गुड़ खाएँ जिससे कि आपका खून बढ़ेगा। तो आप इन लड्डुओं को ज़रूर बनाएँ, आपकी एनर्जी बनी रहेगी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनाएगी आपको। और आप इसी तरीके के लड्डू बनाकर खाते रहें। और ये सर्दियों में भी बहुत फ़ायदा करते हैं। तो इस तरीके से आप अच्छे से मिक्स कर लें इसको। तो देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और दोनों हाथों में इस तरीके से दबाकर लड्डू को बना लेना है। जितना बड़ा आप बनाना चाहते हैं आप उतना बड़ा आकार उसको दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इस लड्डू को बनाकर रेडी किया है। आप इसी तरीके से बनाकर लड्डुओं को रेडी कर लें। देखिए बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही अच्छा नज़र आ रहा है। देखिए आप देख सकते हैं इसी तरीके से हम सारे लड्डुओं को बनाकर रेडी कर लेते हैं। आपको एक और लड्डू दिखा देते हैं। तो इस तरीके से आप लड्डू बनाकर रेडी कर लें। तो देखिए इसी तरीके से हमने सारे लड्डुओं को बनाकर रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स आप बताएं, आपको मिक्सर के पिसे हुए या इस तरीके से खलबत्ते से कुटे हुए आपको कौन से लड्डू सबसे ज़्यादा टेस्टी लगते हैं? मुझे तो यही लड्डू ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और मैंने बात बहुत फ़ायदा भी करते हैं। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बताएं, बनाएं और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताएं। So thank you.